सिरसा तेज़ की सभी वीडियो देखने के लिए पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
गांव अबूबशहर की ग्राम पंचायत ने एक नशा सुधार को लेकर एक बहुत ही अच्छी मुहिम चलाई है। ये मुहिम चलाने का एक मुख्य उद्देश्य यह है कि गांव में से नशा को कम किया जा सके। कारण यही है कि अबूबशहर जो गांव है ये सिरसा जिले में पड़ता है और ये पंजाब और राजस्थान के बॉर्डर से बॉर्डर पर पड़ता है, जिस कारण से यहाँ पर नशे का व्यापार सबसे ज़्यादा होता है। तो चलिए हम जानते हैं कि इस मुहिम को चलान, चलाने के बाद इसमें नशे पर कितनी लगाम लगी है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कुलदीप जी से, ये हमें बताएंगे कि कितनी इसमें सुधार आया है नशे में।
चौदह अगस्त को हमारे युवा क्लबों ने, जो तीनों चारों युवा क्लब सक्रिय हैं, उन्होंने सब ने मिलके एक यहाँ पे जागृति रैली निकाली गांव में, जिसको रवानगी दी हमारे डबवाली के डीएसपी साहब ने, और करीब छः सात सौ युवा बुजुर्ग और नौजवान साथी महिलाएं हम हमारे साथ थी, और हमने गांव की हर गली में जाकर ये संदेश दिया कि हमारे को अपने गांव को नशा मुक्त बनाना है। उसी दिन हमारे सरपंच साहब ने भी कुछ घोषणाएं की, जैसे अगर कोई नशा बेचता पकड़ा जाता है, कोई उस जो बेचता है कि उसकी जो मुखबिरी देता है उसको इक्यावन सौ रुपये का इनाम मिलेगा। अगर कोई नशा बेचता हुआ पकड़ा जाता है तो उसकी जमानत कराने के लिए गांव का सरपंच नंबरदार बिल्कुल नहीं जाएगा, उसका हम सोशल बाइकाट करेंगे। इसी तरह से महिलाएं ये भी जागरूक होके और गली गली में ये भी प्रचार कर रही हैं। मैंने मेरे पिताजी के नाम से चौधरी बाल मुकुंद मेमोरियल ट्रस्ट बनाया, उसकी वहाँ उसी दिन चौदह तारीख को घोषणा की कि मैं यहाँ इनके समाधि स्थल पर तीन गांव का राजपुरा, सुखेरा खेड़ा, अबूबशहर का नशा मुक्ति कैंप लगवाऊंगा, जो सुबह नौ बजे शुरू होगा, शाम को छः बजे तक चलेगा। उसमें सब दवाइयाँ, डॉक्टर, टेक्नीशियन सब कुछ फ्री होगा।
अभी जैसे दिक्कत आ रही थी, थोड़ी देर पहले आपके सामने चर्चा हुई कि हमने जब से ये लगाम लगाई है बेचने वालों पे, तो जो नशा करने के आदी हैं वो कहते हैं कि हमें कहाँ से आप उतने दिन के लिए कोई इंतज़ाम करके दो। तो हमने उनके लिए सब्स्टिट्यूट ये पर्चियाँ बना के दे दी और गौशाला प्रधान है हमारे सत्यपाल जी, उनके पास वो पर्चियाँ हैं और वो पर्चियाँ दे के उनको जो सप्लीमेंट्री हैं, जो उनको हेल्पिंग है छोड़ने के लिए, वो दवाइयाँ हम दिलवा रहे हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आज महिलाओं की और युवाओं की जागृत होने की। अब मैं इसको दो तरह से देखता हूँ। एक तो नया आदमी नशे की तरफ ना बढ़े, उसे रोकें। एक जो करता है उसको हम छुड़वाएं। ये दो चरणीय हमारा आंदोलन है और इसमें भारी सहयोग मिल रहा है।
ये बात किसी से छुपी नहीं है कि हरियाणा के जितने भी गांव और शहर राजस्थान और पंजाब बॉर्डर से टच करते हैं, वहां पर नशा तस्करी सबसे ज्यादा पाई जाती है।
बहुत।
तो अब हम बात करते हैं गांव के ही व्यक्ति से।
ये ज़रूरत इसलिए पड़ी कि गांव में नशा बहुत ज़्यादा फैल गया। हमारा गांव राजस्थान सीमा से लगता है और इसी कारण ही राजस्थान की तरफ से नशा आना इतना शुरू हो गया कि गांव के छोटे छोटे बच्चे भी लग गए। आज ऐसी हालात है कि गांव के अंदर अगर हम एकदम नशा बंद करते हैं ना, तो वो जो नशा करने वाला है उनका हालत बहुत नाजुक है। उनकी इतनी हालत नाजुक है भी एकदम वो नशा नहीं छोड़ सकते। लेकिन हमारी सबकी मिलकर यही कोशिश है भी जैसे भी हो उनको नशा छुड़ाएं। कुछ तो प्रयत्नशील हैं, कुछ बच्चे प्रयत्नशील हैं, कुछ पुराने नशा करने वाले वही प्रयत्नशील हैं भी हमारा इस वो भी चाहते हैं भी हम ये नशा छोड़ दें। लेकिन
तो आप मुझे ये बताइए कि गांव में ऐसे आप बता रहे हैं कि लिस्ट बनाई है और फिर पूरा उसका इलाज करवाया जाएगा, तो उस कितने लोग उस लिस्ट में शामिल हैं?
देखो जी, अभी तक तो आ, हमारा मौखिक तौर पर लिस्ट है, लिस्ट पक्की लिस्ट तो हमारी चार तारीख तीन तीन सितंबर को बन जाएगी।
तो मौखिक तौर पर जो आपने बताई है वो कितने उसमें लोग शामिल होंगे?
उसमें लगभग मेरे ख्याल है सौ एक लड़के तो अभी शामिल हैं, वो तैयार हैं अभी हम नशा छोड़ दें।
सिर्फ गांव अबूबशहर से ही सौ लोग शामिल हैं?
हाँ जी, इससे नशा करने वाले तो ज़्यादा होंगे लेकिन छोड़ने वाले तो इतने हैं ना, हाँ, और इसके अलावा हमने कोशिश की है कैंप लग, वो basketball team, volleyball team, kabaddi team, ऐसी टीमें तैयार की हैं जो बच्चे आते हैं शाम को खेलते हैं, सुबह भी खेलते हैं, प्रैक्टिस।
ये छोड़ने वाले हैं।
और पूरी उम्मीद है हम इसको इस पाप से गांव को खेड़ा छुड़ा कर छोड़ेंगे।
ये जो कदम उठाया है ग्राम पंचायत ने, एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया है कि इक्यावन सौ रुपए का इनाम दिया जाएगा उस व्यक्ति को जो नशे की जानकारी देगा, नशा बेचने वाले की जानकारी देगा। तो चलिए हम बात करते हैं।
सुखदीप सिंह मेरा नाम है जी, युवा क्लब का मैं प्रधान हूँ।
तो सर मैं आपसे ये जानकारी लेना चाहूँगी कि आपको पता होगा कि किस उम्र के जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा नशा कर रहे हैं, युवा हैं जो सबसे ज़्यादा नशा कर रहे हैं।
अभी तो जी जो 15 साल के बच्चे हैं वो भी इस तरफ आकर्षित हो रहे हैं। 15 साल के बच्चे हैं वो भी नशे की तरफ आकर्षित होते जा रहे हैं। तो इसी वजह से हमें लगा कि अगर हम ये मुहिम गांव में नहीं चलाएंगे तो हमारी आने वाली पीढ़ी खत्म हो जाएगी। तो ये सबसे बड़ा कारण था, इसलिए हमने गांव में लोगों को जागरूक करने के लिए ये एक रैली निकाली चौदह तारीख को। तो उसमें गांव का बहुत बड़ा सहयोग था, बहुत लोगों ने हमारा साथ दिया। हमारे एक बार कहने पर सभी गांव के जो मुख्य लोग थे सभी इकट्ठे हो गए और डीएसपी साहब भी आए, सब ने मिलकर गांव में रैली निकाली और उसका इतना असर हुआ रैली का कि दूसरे दिन हमने गांव में देखा तो कि कोई भी नशा बेचने वाला हमें उस समय नहीं मिला। तो,
तो आपको क्या लगता है कि इस मुहिम को चलाने के बाद कब तक इसमें सुधार आपको देखने को मिल सकता है?
मैम ऐसा है, हमने मुहिम चला दी और जल्द से जल्द हम अपने गांव के बच्चों को, युवा को समझा के तो जल्द से जल्द नशा बंद करवाने की कोशिश में रहेंगे।
तो मैं आप, मेरा सवाल आपसे ये है कि इसका जो फीडबैक है, जो आपने मुहिम चलाई है, इसका जो फीडबैक है आपको कब तक एक पॉजिटिव फीडबैक देखने को मिलेगा?
अभी तो मैम एक बार बता नहीं सकते, जब कैंप लगेगा हमारे गांव में चार तारीख को, उसके बाद ही पता लगेगा। अभी जो जिनको हम छुड़ा रहे हैं नशा, तो वो जाके दवाई लेके आ रहे हैं, तो उनका पता उसी दिन लगेगा कि उन्होंने कुछ सुधार आया या नहीं आया। तो उससे पहले हम कुछ बता नहीं सकते, चार तारीख की ही पता लगेगा इस चीज़ का। तो।
अब हम बात करेंगे गांव के सरपंच राजेंद्र पटेल से, जिन्होंने नशा को रोकने के लिए इतनी बड़ी मुहिम चलाई है, इतना बड़ा निर्णय लिया है कि गांव को नशा मुक्त बनाना है। तो चलिए हम बात करते हैं सरपंच राजेंद्र पटेल जी से।
चलाने के लिए जी सबसे बड़ा है जी हमारे गांव के लोगों का सहयोग। तो हमारे जो युवा क्लब हैं, हमारे गौशाला के जो गौशाला के जो प्रधान हैं और गांव के जो बड़े लोग हैं, उन्होंने बड़ा साथ दिया है। और इस मुहिम के अंतर्गत जैसे जो आदमी नशा पकड़ाएगा उसको इक्यावन सौ रुपये इनाम दिया जाएगा। और हम धीरे एक ट्रस्ट है जो चौधरी बाल मुकुंद के नाम से है, जिनके चेयरमैन श्री कुलदीप जी भांबू हैं। इन्होंने मतलब बड़ा फाइनेंशियली तौर पर जो लोग नशा कर रहे हैं उनको छुड़ाने के लिए ये अपनी ट्रस्ट की तरफ से दवाइयों का वितरण करेंगे और गांव के हर छोटे बड़े आदमी का इसमें सहयोग रहा है। तभी हम आज मतलब कुछ देखने को मिला है हमारे गांव में नशे पे। इन तीन चार दिनों में इतना कंट्रोल आ गया। अभी जो बेचने वाले थे उन्होंने नशा बेचना बिल्कुल कम कर दिया है। पूरा तो कम नहीं हुआ है पर कुछ एक कम हो गया है।
गांव के जो लोग हैं, जो युवा हैं, वो किस तरह का नशा करते हैं, किस तरह के नशे को ज्यादा प्राथमिकता दी जाती है?
हमारे यहाँ पे जो युवा लोग हैं वो एक तो हेरोइन का नशा करते हैं, एक गांजे का जी, गांजे का और एक जो मेडिकल गोलियाँ हैं जैसे ट्रामाडोल, रेडली, ये इन गोलियों का सेवन करते हैं ज़्यादातर बच्चे।
गांव के लोगों को नशे से मुक्त करने के लिए सरपंच ग्राम पंचायत ने जो मुहिम चलाई है वह काफ़ी सराहनीय है और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी यह मुहिम जल्द ही सफल होती नजर आएगी। सिरसा तेज के साथ आप लगातार बने रहिए। यूट्यूब पर हमारी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और आप हमारे पेज को फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक और ट्विटर पर। Thank you.